नमस्कार दोस्तों, आपका फिर से हमारे एक न्यू वीडियो में स्वागत है। तो आज हम आप सबको बताने वाले हैं, अगर आपके पास कोई भी MB वाला फ़ोटो और आप कोई भी फॉर्म को फिलअप करते हैं तो उसमें KB का फ़ोटो खोजता है ट्वेंटी टू फिफ्टी KB, तो आपको किस प्रकार से KB में चेंज करना है, तो इसी से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल पे एंड तक जुड़े रहें। तो सबसे पहले आपको क्या कर लेना है फ्रेंड्स, अपना गैलरी को ओपन करना है। जैसे ही आप ओपन कर लेंगे, इसके बाद उस फ़ोटो को सिलेक्ट करना है जो कि MB में हो और उसको आपको KB में चेंज करना है। तो आपको क्या कर लेना है, सिंपल सा आपको अपना फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे देख सकते हैं दोस्तों, हम दिखा देते हैं, ये फ़ोटो देख सकते हैं दोस्तों two point two four MB का है। अब हमको इसको पचास KB या ट्वेंटी KB में चेंज करना है, तो किस प्रकार से कर सकते हैं, तो चलिए हम अब इसको चेंज करते हैं। तो चेंज करने के लिए दोस्तों आपको दो ऐप्स बताएंगे जिसके द्वारा कि आप चेंज कर सकते हैं। तो पहला ऐप्स मान लेते हैं image converter, ये एक दूसरा कंप्रेस और पहला image converter. तो चलिए image converter आपको किस प्रकार से डाउनलोड करना है, तो प्ले स्टोर पे आना है और यहाँ पे लिखना है image converter. जैसे ही लिखेंगे दोस्तों आपके सामने आ जाएगा ये वाला, देख सकते हैं दोस्तों तीसरे नंबर पे, तो आपको यही वाला डाउनलोड कर लेना है, तीसरे नंबर पे जो दिख रहा है ये, ये वाला। तो इसको डाउनलोड करने के बाद आपको क्या कर लेना है, इसको ओपन कर लेना है। जैसे ही आप इसको ओपन कर लेंगे तो इस प्रकार से आएगा। तो आपको मल्टीपल इमेज में जाना है और गैलरी में आ जाना है। जैसे ही गैलरी में आएंगे आपको उस फोटो को सिलेक्ट करना है जो MB में हो और आपको उसको KB में चेंज करना है। तो चलिए हम उस फोटो को सिलेक्ट कर लेते हैं। देख सकते हैं दोस्तों ये two point one four MB का हो चुका है। इसमें लेने के बाद अब हमको इसको 50 KB में चेंज करना है, ट्वेंटी टू फिफ्टी KB. तो आपको यहाँ पर से दोस्तों इस प्रकार से करना लेना है। देखिए सेवेंटी सेवन KB का हो गया, यहाँ पे दिख रहा होगा, यहाँ पे ये घट रहा है। पहले देख सकते हैं दोस्तों इतना KB का था, अब इसको चेंज कर रहे हैं, नाइन्टी फोर KB हो गया, और करें तो सेवेंटी फाइव KB हो गया, फिफ्टी फाइव KB हो गया, और इधर थोड़ा सा कर लें फोर्टी फोर KB का हो गया। तो दोस्तों ये हमारा KB में चेंज हो गया है ट्वेंटी टू फिफ्टी KB। तो इसके आसपास है। तो ये फ़ोटो हम किसी भी फॉर्म फिलअप करते टाइम डाल सकते हैं। तो इस प्रकार से दोस्तों देख सकते हैं ये KB में चेंज हो चुका है, बिल्कुल फोर्टी फोर KB का बन चुका है। तो यहाँ पर से राइट का ऑप्शन है, तो आपको सिंपल सा इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पे सेव का ऑप्शन है, बस आपको यहाँ पर से सेव कर लेना। सेव करते हैं दोस्तों आपको गैलरी में आकर के दिखा देते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं सी एस image converter, यहाँ पे देख सकते हैं ये कितने MB का हो गया। देख सकते हैं दोस्तों फोर्टी फाइव KB का बन चुका है। ये पहले कितने KB का था, टू MB का था, अब फोर्टी फाइव KB का बन चुका है। तो ये किसी भी फॉर्म में डाल सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो और इसी तरह का और भी इंटरेस्टेड वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कर लें।